Hi guys, welcome to FC. मैं राजदीप और आप देख रहे हैं एफसी टेक्निकल वीडियो। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ वो टॉपिक है कैनन कॉपियर में moisture का इशू। हमारे यहाँ बारिश चालू होने के बाद कैनन कॉपियर में टोटल मॉडल में moisture का इशू आना चालू हो जाता है। तो इस moisture के इशू को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और किस तरह हम अपने कॉपियर को रखें जिससे कि moisture का प्रॉब्लम कम से कम आएगा, इसी के बारे में मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। आप हमारे वीडियो के लास्ट तक बने रहें और आप इजीली सीख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि आप कैसे इजी वे में moisture को दूर कर सकते हैं। आपको इसके लिए कोई टेक्नीशियन की ज़रूरत नहीं होगी, आप सिर्फ ध्यान से इसे देखें और आप खुद सीख सकते हैं। इसमें कोई ये नहीं है कि आप नहीं कर सकते, सिर्फ टेक्नीशियन ही कर सकता है। तो और ये प्रॉब्लम भी ऐसा है कि आपको कंटिन्यूसली आता रहता है, कंटिन्यूसली आता रहता है। जैसे आज आपने ठीक करवाया या आपने ड्रम चेंज करवा दिया तो आज ठीक है, फिर दो दिन बाद फिर से वही केस रिपीट होने लगता है, वही moisture का इशू आने लगता है, प्रिंट आपका हेजी आने लगता है, तो आप काफ़ी परेशान हो जाते हो। तो इसके लिए आपको दो से पाँच मिनट का टाइम लगेगा और आप पूरी तरह से moisture के प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि
आगे आने वाले और भी इस टाइप के टेक्निकल वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे।
सबसे पहले हम एक टेस्ट पेज का प्रिंट आउट लेते हैं मशीन से, उसमें देखेंगे कि क्या हमारा प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये सर्विस मोड में जाके टेस्ट पेज का प्रिंट आउट ले रहे हैं। आप देख सकते हैं प्रिंट आउट निकल गया है। ये देखिए moisture के कारण हमारा कुछ कुछ जगह पे प्रिंट लाइट आ रहा है या थोड़ा सा घिसा हुआ आ रहा है और बाकी ब्लैकिश वगैरह आ रहा है। ये सब moisture के कारण हो रहा है। तो इसको हम कैसे सॉर्ट आउट करते हैं? सबसे पहले हमें फ्रंट कवर ओपन करना है। फ्रंट कवर ओपन करने के बाद लीवर को डाउन करना है और उसके बाद ड्रम का और डीपी का लॉक को रिलीज करना है। ड्रम का लॉक रिलीज करने के बाद हमें डीपी को बाहर निकाल लेना है। और उसके बाद ड्रम यूनिट को भी बाहर निकाल लेना है।
आप देख सकते हैं अंदर में कुछ भी नहीं है, क्लीन है, हाँ क्लीन है। अब इस ड्रम यूनिट को हमें क्लीन करना है और क्लीन करके हमें हीट भी करना होता है। तो सबसे पहले हम क्लीन करते हैं इसका जो चार्जिंग रोलर है उसको सूखे हुए कपड़े से हम क्लीन कर लेते हैं। इसको रोटेट करके इस चार्जिंग रोलर में काफ़ी डस्ट हो जाता है, उसके कारण भी दिक्कत आता है। तो इसको आप बढ़िया से क्लीन कर लीजिए, ड्रम को रोटेट करते जाइए और उसके बाद आप इस तरीके से इसको क्लीन कर सकते हैं कपड़े के थ्रू। थोड़ा सावधानी से करना है। इसको अच्छी तरह से पूरा रोटेट करके पूरा पीसीआर को बिना खोले ही आप क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद हमें डीपी को क्लीन करना है। इसमें जो डीपी में मैग रोलर होता है ना, हम उसे क्लीन करते हैं। तो उसको क्लीन करने के लिए वैसे ही सूखे कपड़े से आप उसको क्लीन कर सकते हैं। तो उसका प्रो, प्रोसीजर आप देख सकते हैं, इसमें मैं दिखा रहा हूँ। उंगली में कपड़े को फंसा के आप इसको भी वैसे ही रोटेट करके आपको क्लीन करना है। मैग रोलर को आप भी रोटेट कर सकते हैं ड्रम की तरह, और इसको रोटेट कर करके आपको अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। तो इस तरह से आप डीपी के मैग रोलर को क्लीन कर सकते हैं। अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद इस तरह थोड़ा सा सावधानी से क्लीन करना, इस तरह आपको रोटेट करना है, ठीक है। रोटेट करके पूरे मैग रोलर को आपको सूखे कपड़े से रब करके क्लीन कर देना है, थोड़ा सा प्रेशर के साथ आप, ताकि उसमें कोई भी जो डस्ट वगैरह हो या नमी वगैरह हो वो क्लीन हो जाए। आप देख सकते हैं हमारा मैग रोलर प्रॉपर तरीके से क्लीन हो चुका है। इसके बाद हमें ड्रम यूनिट के ऊपर हेयर ड्रायर का प्रयोग करना है और इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो हवा डालना है, मतलब हवा देना है इसके ऊपर, वो आप अपने हाथ में जितना बर्दाश्त कर सकते हो ना, बस उतना ही हीट इसमें देना है। तो थोड़ा सा ये चीज़ ध्यान रखना और इसमें लेफ़्ट राइट करके आपको गर्म हवा देना है, जिससे कि आपका ड्रम के ऊपर का जो नमी है वो दूर हो जाएगा। और जैसे हम इसको क्लीन किए थे ना चार्जिंग रोलर को, बस वैसे ही इस ड्रम यूनिट को रोटेट करके पूरे ड्रम यूनिट में थोड़ा सा गर्म हवा देना है। तो इससे क्या होगा कि आपका सारा नमी जो ड्रम के ऊपर है और पीसीआर के ऊपर है वो सारा ड्राई हो जाएगा और उसके बाद आपका कॉपी क्वालिटी निखर के आएगा। तो थोड़ा सा इसमें ध्यान ये भी रखना है कि इसको एकदम नज़दीक से नहीं देना है, वरना ज़्यादा हीट के कारण आपका ड्रम ख़राब भी हो सकता है। बस इसी तरह हमें डीपी यूनिट में भी मैग्नेट रोलर में मैग्नेट रोलर में थोड़ा दूरी से ही गर्म हवा देना है, जिससे कि मैग्नेट रोलर के ऊपर जो नमी है वो भी सूख जाएगा। और इसमें भी लेफ़्ट राइट करके देना है, एक जगह आपको कंटिन्यूसली रखना नहीं है, थोड़ा इधर उधर करके देना है, वरना एक जगह रखने से थोड़ा सा तकलीफ हो जाएगा। और इसमें भी आपको रोटेट करके एक गर्म हवा देना है ताकि पूरा मैग रोलर हीट हो जाए, जिसके कारण जो भी नमी है वो दूर हो जाए। इसके बाद हम ड्रम यूनिट और डीपी यूनिट को फिर से री इंस्टॉल कर देते हैं जिस टाइप से वो लगा हुआ था। तो पहले हम डीपी को लगा लेते हैं और उसके बाद हम ड्रम यूनिट को फिट कर लेंगे। और जैसे हमने ओपन किया था वैसे ही इसको हम लगा देंगे। जिस हिसाब से लॉक को ओपन किया था उसी हिसाब से इसको लॉक कर देना है। देख सकते हैं हमारा ड्रम यूनिट भी लॉक हो चुका है और डीपी को अभी लॉक ऊपर हमने कर दिया लीवर को। अब ये कन्वेयर भी ऊपर उठा दिया हमने और ये ढक्कन बंद कर दिया। अब इसके बाद हमें मशीन को ऑन करना है। मशीन ऑन होने के बाद हमें एक जेरोक्स करके देख लेना है। तो ये हमारे कस्टमर हैं, उनको ही मैंने जेरोक्स का जिम्मा दिया है।
अब निकालिए प्रिंट, देखिए अच्छा हो गया, सही है, परफेक्ट हो गया, ठीक है ना। दोनों मशीन आपका सॉर्ट आउट हो गया।